पाठ दो, किस्मत दे रंग एह गलबात एक पेंडू बुज़ुर्ग ते शहरी मुंडे विचाले हुन्दी है बाबा, सारा दिन तुसी इस तख्त पोश उपर अपना समा कीवे गुजार दे हो पुत्तर अपना समा ता गुजर गया, हुन ता दुज्यां दा समा गुजर दिया देख रहे हा पर बाबा जी तो हानू पढ़ना लिखना ता आउंदा ही होवेगा नहीं पुत्तर, एना नहीं, असी हुन तो हड़े वाली पढ़ाई नहीं पढ़ सकदे फिर तुसी एनियं सारियां गल्ला कीवे जान दे हो एह सारा कुज सनू जिन्दगी ने सिखाया है ओ कीवे गल्ला बाता सुन के दुनिया दि समझ ओनी शुरू हो जान दी है कुज अपनिया सुनना के आ जान दी है पुराणी समया विच्वी इसे तरह हुंदा सी बिलकुल उस समय ता ना स्कूल संते ना किताबां फिर ए सारा कुछ सिखते की में सी बात ता कहाणिया सुनके समझ गया जी में साधी किताब विच्वी एक एहोजी ही कहाणी है मैं तो हनु सुनाओं दा हाँ एक पाई खत्री सी ओह बहुत अमीर बंदा सी पर उसनु एक बहुत वड़ा दुख सी कि उस दे कोई आलाद नहीं सी एक दिन एक संत महात्मा उना दे काराया खत्री अते उस दी करवाली ने महात्मा दी बहुत सेवा किती फिर उनाने बैठके महातमा अगे अरज की थी कि महराज साडेते मेहर करो सानू पुतर दी दात बख्षो संत अंतरत्यान हो गया कुछ देर बाद उसने अखा खोलिया अते बोलेया की दी दात तां तो हानू मिल सक दी है पर पुतर होन सार तो हाडेते गरीब भी आ जावेगी फिर खत्री ने हाथ बन के किहा महराज मैं अमीरी तां बहुत पोग लई है फिर वी संतुष्ट नहीं होया इसलए तुसी उत्तर दी दात बख्षो गरीबी दी कोई गल नहीं गरीबी असी चल लवांगे संता ने मेहर कार दिती अते आउंदे साल उनादे कार खूब सूरत लड़का पैदा हो गया खूण गल सी गरीबी दी एह वी सच हो गई आज होर कल होर दिना विच ही ओह अंतादे गरीब हो गए आखर गरीबी इन्नी वद गई कि ओह रोटी तो आतुर हो गए उस दा मुंडा हाले छोटा जहा ही सी उसने अपने मुंडे नू नाल लेया अते अपने एक साहुकार दोस्त कोल चला गया साहुकार उसनों मिलके बहुत खुश होया फिर खत्री ने पैसे आदी मांकिती साहुकार कहनदा जिन्ने लोड है ले लेओ खत्री कहनदा नहीं जी इस तरह नहीं तुसी मेरे बच्चे नू गहने रख लेओ जद मैं पैसे देवांगा ता बच्चा ले जावांगा साहुकार ने बठेरा कहा कि ऐसी कोई गाल नहीं तुसी पैसे ले जाओ पर खत्री कहनदा कि मेरा इमान नहीं कहनदा कि मैं मुफ्त पैसे ले जावां क्योंकि मैं छेती मोड नहीं सकदा पर किरपा करके मेरे बच्चे नू वी अपने बच्चेयां समान रखना साहुकार दा गच पाराया, कहन दा, तूसी एह क्यूं कहन दे हो, मेरे बच्चे अते इस बच्चे विच की फरक है, तूसी कोई फिकर ना करो चल पाई खत्री ने पैसे ले अते बच्चे नुँ छड़के उदास मुह लेके मुढ गया साहुकार ने उस बच्चे नुँ प्यार नाल पाले अपोस्या अते काफी वड़ा हो गया साहुकार दे अपने लड़के वी वड़े हो गय साहुकार दे आपने मुंडे ता दिमाग दे मूटे सान पर खत्रीदा मुंडा बहुत ही हुश्यार सी रोजाना नदीते इश्नान करन जान्दा अते पाट करदा एक दिन ओह इश्नान करके मुड़या आरेहा सी ता ओसनू एक परची राह विच पई मिली एह पर्ची किसे वपारी वलों दुझे वपारियां देना एक सुनेहा सी जिस विच लिख्या सी कि एक इस शहर विच्चों सारी चिट्टी अते खाकी रूँ जिस पाव तेवी मिले खरीद लेो ओह मुंडाक तुरंत कार गया ते थोड़े जिए पैसे लेके फिर बजार आ गया ओह जिस दुकान तेवी रूँ मिल दी सौदा कर लेंदा अते साई फडा दिनदा कहनदा एक दो दिन विच पैसे देके रूँ चुकलवांगा दिन वेले वपारी आ गये उना ने दुकान ते रूँ पुछी पर दुकान दार कहनदे एह रूँ ता फलाणे सेठ दे मुंडे ने खरीद लई है जे तुसी रूँ लैनी है ता उसनू मिलो वपारी नू वपारी उस कोल चले गए मुंडे ने सारी रूँ सवाय मुल ते वेच दिती उसने वपारिया नू नाल लेलेया ते बजार विच वपारिया तो ही पैसे दवा के मुनाफा अपनी जेब विच पालेया इस तरह उसने बहुत सारा तन कमालेया अते साहुकार नू जाके दे दिता ओह बहुत खुश होया साहुकार उस दी बुद्धी थे हैरान सी अगे लई इस मुन्डे दी काबलियत ते साहुकार दा यकीन बज गया साहुकार इस मुन्डे नू ही अगे रखदा पर सेठ दे मुन्डे अते उनादिया पत्निया इर्खा करन लग पईया ओह गल गल ते कहन लग पईया कि सानू ता गहने ने मारया है मुंडे नू इस गालदा कोई पता नहीं सी एक दिन मुंडे ने सेठ नू क्या पिता जी मैं इतो जहाज ते कनक लद के इंगलेंड जाके वेचना चाऊंदा हा मैं एह वपार करके काफी खटी करांगा बस जे तुसी आग्या दे देओ साहुकार कहनदा बेटा मैं नू तेरे ते मान है तू जरूर कमा के ही लियावेगा तू जाना चाहूंदा है ता चला जा मुंडा त्यार हो गया तुरन लगगे नू उस दियाँ पाबियां कहन दियां उत्थों गुलदस्ता लेके आई उसनू गुलदस्ते वाली गाल दी कोई समझना लगई इस लई चंगा कहके ओह तूर गया फिर ओह कनक जा जहाज लेके इंगलैंड पहुँच गया इंगलैंड पहुँचके ओह एक वड़े सेट कोल गया अते उसनू महगे पा कनक वेच दिती मालो माल होया ओह सेट कोल बैठ गया सी कि उसने सुबावक ही गुलदस्ते दी गाल कर दिती कहनदा सेट जी सेट जी एह कितों मिलेगा मैं गुलदस्ता लेके जाना है सेट ने मुंडे नू प्यार नाल समझाया बेटा इद्धर लड़की नू गुलदस्ता कहन देहन तू किसे होर नू इस तरा ना पुछी वैसे मैं अपनी लड़की व्यादिती है नहीं ता तैनू गुलदस्ता देवी दिन्दा मुंडे दी अखा अड़िया रह गया होन उसनू समझ लगई कि पाबिया ने उसनू जान बुझ के गुलदस्ते बारे क्या सी ता कि उस दे छितर पैजान पर ओह कुदरती बच गया सी मुंडा सेट तों विदा हो गया ओह शेहर दे बाहरवार खलोता सी कि उत्थे एक बरात आके रुकी बरात दा लाडा काणा सी पर जिस लड़की नू ओह व्याउन चल्ले सी ओह बहुत खूपसुरत सी लड़की दा बाब बहुत तनी सी बरात वाले सोच रहे सन कि कि दरे गाल विगड़ न जावे उन्हाने सोचिया कि किसे सुन्दर बंदे नू लाडा बनाके लै चल्लिये इसलई ओह इस वपारी को लाके खड़े हो गए सन ओह सुदागर नू लाडा बनाके मल्लो मल्ली लै गए कहनदे तैननू कुछ कंटिया बाद ही छड़ दिता जावेगा इस तरह बरात लड़की दे कार चली गई लड़की दा पिता लाडे नू देख के बहुत खुश होया शायद लड़की नेवी अंदरो उस नू देख लिया होवे इस तरह सुदागर दा सुन्दर लड़की नाल अनंद कारज हो गया बाद विच सुदागर नू कुछ पैसे दे के छड़ दिता गया काणा उस लड़की नू कार विच बिठा के ले गया लड़की वी चला आकसी उस नू इस हेरा फेरी दा पता लग गया कहंदी जी गड़ी वापस ले चलो जी गड़ी वापस ले चलो, मैं एक दवाई खांदी हाँ, जो पुल लाई हाँ, मेरे तो बिना किसे होर नू, ओह दवाई नहीं लबनी ओह कुडी नू वापस ले गए, कारजा के कुडी कहन दी मैं ता उस नाल ही जा मांगी, जिस नाल मेरा व्या होया है, एह सुन के बराती दोड़ गए होण इस अमीर कुडी ने सादूआ वाला पेस तार लेया, एक थैली पैसेया दी पार लेई, अते अपने पती दी पाल विच चल पई, पुछ दी, पुछाउं दी, ओह बंदरगा ते पहुच गई, जहाज चलन ही वाला सी, उसने मुंडा पच्छान लेया, होण एक किते जाना है, कहनदा की मैंनू वी नाल लेचलोगे, मुंडा कहनदा महराज तानपाग साड़े, जरूर लेचलांगा, तो हानू नहीं लजावांगे, ता होर किसनू लजावांगे, आजाओ, तुसी मेरे वाले डिब्बे विच ही चलो, इस तरह इस कोमल सादू ने उस परकीता, राह विच गलना करदे करदे उसने मुंडे दा पूरा सिरनामा ले लेया, जहाज मंजल उत्ते पहुँच गया, मुंडा कहनदा, महराज तुसी कुछ दिन मेरे कुल रहो, मेरी सेवा कबूल करो, सादू कहनदा, जीते रहो, मेरा वी दिल चाहता है, पर पहला इत अधे मैं एक कम करना है, फेर आउंगा, जे दाना पानी रलेया होया, जहाज तो उतर के एह प्यारा सादू, सिद्धा सेठ दे कार गया, अतिसारी गाल दा सित्ती, सेठ ने दस्या की ओह लड़काता मेरे कुल नौकर है, उस दा पिता फलाणी जगा रहनदा है, सादू उस खत्री कोल चला गया, खत्री ने अपने कार अगे कुल्चियां दी रेडी लाई होई सी, सादू ने खत्री दे पैरी हत लगा दिते, खत्री कहनदा, बाब्यो, कानू पार चड़ाउं देओ मेरे सिर, तो हड़ी सेवा दसो की करिये, मेरे कोल ता कुल्चे ही हन, सादू कहन खावा पीवांगे फेर, पहला में तो हड़े नाल कार जा के गल करने हैं, चलो महराज, कहके खत्री उसनू कार दे अंदर ले गया, होन इस कुड़ी ने सारी गल दस दिती, खत्री बहुत खुश होया, पर फिर उसने हौका लेके कहा, कि पाई मेरा मुंडा ता सेठ कुल ग कहने हैं, असी उस दा करजा देना है, कुड़ी ने थैली विच्चो सारे पैसे कड के टेर लगा दिते, कहन दी, लओ, उस दा करजा उतार के मुंडे नू, कार ले आओ, जे होर किसे दा करजा होवे था, ओह वे उतार देओ, खत्री ने असमान वल वेख्याते केहा, किसमत कदे रंगने, कदे मैं अमीर हो जानदा हां, ते कदे कंगाल, शुकर है तेरा दात्या, खत्री उठके साहुकारवल चल गया, जदो ओह प्यो पुत्तर वापस आए, ता ओह लाड़ी बनके सजीत जी विढ़े विच खड़ी हस रही सी, सुदागर मैं तेरी सेवा कबूल कर लई है,